ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें मैं हूँ इसलामोदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाट टाइम्स आज की पांच बड़ी खबरे आपको दिखाते हैं उम्रा प्रभाग समीती के मनपा अथिकरमल बिभाग के कलग रतन रेव जी बहिराओ को ठाने एंटी क्रेप्शन ने रंगेहात रिश्वत लेते हुए पकड़ा है अनधिकरित बांध काम पर कारवाई ना करने के लिए रतन रेव जी बहिराओ ने 25,000 रुपे की मांग की मगर 20,000 में ये मामला तैं हुआ और शिकायत करता नहीं इसकी सूचना एंटी क्रेप्शन ब्यूरो को दी जिसके बाद 20,000 रुपे की पहली किस्त यानि 10,000 देते हुए ठाने एंटी क्रेप्शन ने रतन रेव जी बहिराओ को गिरफतार किया है राजस्थान के सबसे बड़े अस्पताल में मरीज का इलाज नहीं पिटाई हो रहा है वो भी पिटाई करने वाला कोई और नहीं खुद एक डॉक्टर है वाइरल हो रहा ये वीडियो सवाई मान सिंग अस्पताल का है पहले डॉक्टर ने मरीज को थपड मारा फिर बेट पर चढ़ कर मरीज की पिटाई की हालाद बिगलते देख साथी डॉक्टर ने बीच बचाव किया मामला एक जून का है मगर वाइरल होते ही वीडियो स्वास्थ मंत्री और मानो अधिकार तक पहुँच गया गहलो सरकार ने अब इस मामले में संग्यान लेते हुए जांच के निर्देश दियें पूने के पिंपरी इलाके में विश्व हिंदू परसत के कारेकरताओं ने हवा में बंदोक और तलवारे लहराई बताया जा रहा है कि बिना इजाज़त कारेकरताओं ने शोभायात्रा निकाली जिसमें कुछ लड़कियां एरगन और तलवार बासी करते हुई नजर आई और फिर फाइरिंग भी की गई इस मामले में पूने के निगडी थाने में पुलिस ने फाइर दर्ज किया है इलाके के विएचपी अध्यक्ष शरत इनामदार जिला कारे अध्यक्ष धनाजी शिंदे और जिला मंत्री नितिन काटकर सहित 200 लोगों को आरूपी बनाया गया सोमार रात करीम 9 बजे हाजी अली के सिंगनल खुलते ही मर्सिडीज और वल्वो चालक एक दूसरे को ओवर्टेक करने में लगे जिसके वज़े से मर्सिडीज चालक का संतुलन बिगडा और फुटपाथ पर चल रहे एक सक्ष इसकी चपेट में आ गया बताया जा रहा है कि दोनों ही गाड़ियां काफी रफ्तार में थी और एक दूसरे को ओवर्टेक करने की वज़े से फुटपाथ पर चलने वाले 45 वर्षिय राजेंद परसाद इस वाहन के चपेट में आये और इनकी मौत हो गई लखीमपूर खीरी के गोला इलाके में कुछ आराज़त तक्तों ने पूर परधान मंतरी सुर्गी इंद्रा गांधी की प्रत्मा पर पूर्खा पहना दिया जैसे ही सूशना कांग्रेस के कारकरताओं क्यों लगी तो हंगामा शुरू हो गया जिला पुलिस के खिलाफ जमकर नारेबाजी हुई मौके पर पहुंचे पुलिस ने प्रित्मा से बुर का हटवा दिया जैसे तैसे कांग्रेसी कारकरताओं को समझा कर मामले को सांथ किया गया पुलिस ने अस्वासन दिया है कि दोस्यों के खिलाफ कारवाई की जाए तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रही है प्रहाट टाइम